पिछली कड़ियों में हम चर्चा कर चुके हैं कि जब जनवरी 1556 में दिल्ली में Humayun की मृत्यु हुई, तब अकबर तथा उसका संरक्षक बैराम खां बेग पंजाब के कालानूर युद्ध शिविर में थे। Humayun की मृत्यु की सूचना पाकर चुनार के शासक आदिल शाह का सेनापति हेमू आगरा, संभल तथा दिल्ली पर चढ़ बैठा। उन दिनों उत्तर भारत में हेमू इतना विख्यात था कि मुगल गवर्नर आगरा, संभल तथा दिल्ली खाली करके अकबर के पास भाग आए। हेमू के इतिहास में आगे बढ़ने से पहले हमें बैराम खां तथा सलीमा बेगम के विवाह की चर्चा करनी चाहिए, जिसने अकबर के दिल और दिमाग को हिलाकर रख दिया। बादशाह बनने के बाद अकबर के जीवन में यह पहली घटना घटी जिसने अकबर को सिखा दिया कि बादशाह को भी अपनी इच्छाओं पर कितना नियंत्रण करना होता है। दर्शकों को स्मरण होगा कि बैराम खां के पूर्वज मध्य एशिया में स्थित कराकोइलू कबीले के रहने वाले थे। जब से तुर्कों और मंगोलों ने मध्य एशिया को रौंदना आरंभ किया था, तब से ईरानी खून में तुर्कों, मंगोलों, तातारों, हबशियों और अरबों का खून आ आकर मिलने लगा था। इस कारण ईरानी खून का सौंदर्य बुरी तरह से प्रभावित हुआ था। जिन ईरानी औरतों के सुंदर मुख को निकट से देखने के लिए सूर्य की किरणें नीले आकाश के असीम सरोवर में बिना विचारे कूद पड़ती थीं, उन ईरानी औरतों के चेहरे मोहरे अब पहले जैसे नहीं रह गए थे। फिर भी ईरानी खून का सौंदर्य कहीं कहीं अपनी झलक पूरे ठाठ के साथ दिखाता ही था। तब ऐसा लगता था मानो कुदरत ने कोई करिश्मा किया है। सलीमा बेगम कुदरत का ऐसा ही एक करिश्मा थी। बहुत समय से बैराम खां की दृष्टि सलीमा बेगम पर थी, किंतु Humayun के जीवित रहते वह इस बात को अपने मुँह से नहीं कह पाया था। किंतु अब Humayun मर चुका था और अकबर पूरी तरह बैराम खां पर आश्रित था, इसलिए बैराम खां ने सलीमा बेगम से विवाह करने के लिए इसी समय को उचित समझा। दर्शकों को सलीमा बेगम का कुछ परिचय देना समीचीन होगा।
मध्य एशिया में तूरान नामक एक प्रसिद्ध देश हुआ है। जिन दिनों वहाँ बाबर का शासन था, उन दिनों ख्वाजा हसन नाम का एक आदमी ईरानी समाज में बहुत ही आदरणीय माना जाता था। उसका बेटा अलाउद्दीन भी तूरान में पूज्य समझा जाता था। बाबर ने अलाउद्दीन की सच्चरित्रता से प्रभावित होकर अपनी बेटी गुलरुख बेगम का विवाह अलाउद्दीन के बेटे ख्वाजा नूरुद्दीन से कर दिया था। सलीमा बेगम इसी विवाह का परिणाम थी। अकबर अपनी बुआ की बेटी सलीमा बेगम से यद्यपि उम्र में छोटा था, किंतु वह सलीमा बेगम पर जान लुटाता था और उससे विवाह करना चाहता था। लेकिन दूसरी ओर सलीमा बेगम खुरदरे चेहरे वाले, जिद्दी और अनपढ़ अकबर को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। सलीमा बेगम अपने परदादा ख्वाजा हसन, दादा अलाउद्दीन तथा पिता ख्वाजा नूरुद्दीन की तरह सुशिक्षित और अनुशासन पसंद सुंदर सुघड़ लड़की थी, जो काव्य रचना भी खूब करती थी। जबकि अकबर अपने दादा अकबर की तरह अक्खड़, झगड़ालू और निरंकुश स्वभाव का और अपने पिता Humayun की तरह नशेड़ी प्रवृत्ति का युवक था। इस कम आयु में भी अकबर वही करता था जो उसे पसंद होता था, भले ही उसमें बड़ों की राय हो या न हो। Humayun की अचानक मौत ने अकबर को अकाल प्रौढ़ बना दिया था। वह अपने मनमौजी स्वभाव को त्याग कर तमाम झगड़ों और जिद्दों को एक तरफ़ रखकर ज़िंदगी की जटिलताओं को सुलझाने में व्यस्त हो गया। जब Beram khan ने अकबर को साथ लेकर दिल्ली की तरफ़ बढ़ने का निर्णय लिया तो उसने अकबर के समक्ष शर्त रखी कि बादशाह अपनी फुफेरी बहन सलीमा बेगम का विवाह Beram khan के साथ कर दे। अकबर Beram khan के इस प्रस्ताव को सुनकर हैरान रह गया। अकबर तो स्वयं ही सलीमा बेगम से विवाह करने की योजना बना रहा था। किंतु वर्तमान परिस्थितियों में अकबर अच्छी तरह से समझ गया था कि इस समय वह एक बिगड़ैल शहजादे के स्थान पर बादशाह कहलाने वाला अनाथ बालक है और उसका संपूर्ण भविष्य Beram khan की अनुकंपा पर निर्भर करता है। अपने इस संरक्षक को प्रसन्न करने के लिए अकबर ने अपनी सबसे प्रिय वस्तु, अर्थात सलीमा बेगम न्यौछावर करने का निश्चय किया।
अकबर ने बैराम खां को बुलाकर उसी कच्चे चबूतरे पर फिर से दरबार आयोजित करने का आदेश दिया। अकबर के इस आदेश से बैराम खां असमंजस में पड़ गया। आखिर बैराम खां से सलाह मशविरा किए बिना अकबर दरबार का आयोजन क्यों करना चाहता था? जब सारे प्रमुख अमीर दरबार में हाजिर हो चुके तो अकबर ने बैराम खां से आग्रह किया कि आज वह एक भेंट अपने अतालिक को देना चाहता है, लेकिन वह भेंट के बारे में तभी बताएगा जब बैराम खां बिना कोई सवाल किए अपनी मंजूरी देगा। बैराम खां ने बड़े ही आश्चर्य के साथ अकबर की शर्त स्वीकार कर ली। जब अकबर ने सलीमा बेगम का विवाह बैराम खां के साथ करने की घोषणा की तो स्वयं बैराम खां और अन्य दरबारियों के आश्चर्य का पार न रहा। जिस समय Humayun ने आगरा में बाबर को कोहिनूर हीरा भेंट किया था, तब जो सिपाही मौके पर हाजिर थे, उनमें बैराम खां भी सम्मिलित था। कोहिनूर को देखकर बैराम खां की आँखें चौड़ गई थीं, किंतु आज उसे महसूस हुआ कि Humayun ने जो भेंट बाबर को दी थी, उससे भी कहीं बड़ी भेंट अकबर ने बैराम खां को दी है। कोहिनूर आदमी द्वारा तराशा गया पत्थर का बेजान टुकड़ा था तो सलीमा बेगम कुदरत का बनाया हुआ जीता जागता नायाब करिश्मा। यद्यपि किसी इतिहासकार ने इस बात का उल्लेख नहीं किया है, किंतु सहज ही अनुमान लगाया जा सकता है कि जिस फुफेरी बहन से अकबर स्वयं विवाह करना चाहता था, उसे अकबर ने अपनी इच्छा से नहीं, अपितु व्यवस्था से ही बैराम खां को ब्याहा होगा। हालाँकि उस समय ईरान के शियाओं तथा समरकंद के मुगलों में वैवाहिक संबंध होते थे, किंतु एक सुन्नी बादशाह द्वारा अपनी बहन बेटी का विवाह अपने अधीनस्थ शिया अमीरों से करने पर बादशाह के सुन्नी अमीर बहुत अपमानजनक समझते थे। इसलिए कुछ सुन्नी अमीरों ने विरोध करने का प्रयास किया, किंतु बैराम खां ने उनके विरोध को दबा दिया तथा बिना कोई समय गंवाए सलीमा बेगम से विवाह कर लिया। यह विवाह पंजाब में जालंधर नामक नगर में संपन्न हुआ। अगली कड़ी में देखिए, बैराम खां ने अकबर के अमीर तारदी बेग खां का सिर काट दिया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।